नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। bpsc pt 10000 mcq question series में आज जो है हम लोग पढ़ने वाले हैं विदेशी आक्रमण के बारे में। लेकिन इसको शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनी राय ज़रूर बताएं कि ये सीरीज ये आपको कैसी लग रही है या आपके लिए ये लाभदायक है, आपका रिवीजन अच्छा हो रहा है, तो ज़रूर आप कमेंट करके बताएं। क्योंकि अगर आप अच्छा कमेंट करते हैं या जैसा आपको लगता है तो फिर एक मज़ा आता है इसको अपलोड करने में, काफ़ी आनंद के साथ जो है अपलोड करने का मन करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा आज का टॉपिक है विदेशी आक्रमण। पहला प्रश्न है कि कनिष्क का दरबारी चिकित्सक कौन था? कनिष्क का दरबारी चिकित्सक, तो ध्यान रखिए कनिष्क का दरबारी चिकित्सक चरक थे। कौन? चरक। ध्यान रखना है, चरक किसके दरबारी चिकित्सक थे? कनिष्क के। देखिए इसके अलावा चरक के अलावा कनिष्क के दरबार में वसुमित्र, नागार्जुन और अश्वघोष चरक जैसे विद्वान रहा करते थे। ध्यान रखिएगा, वसुमित्र, नागार्जुन, अश्वघोष ये सब भी कनिष्क के दरबार में रहते थे। बात करेंगे अगर चरक की तो देखिए चरक जो है कनिष्क का दरबारी कवि था और आयुर्वेद में इनका महत्वपूर्ण योगदान है चरक का। कनिष्क की बात हो ही रही है तो ध्यान रखिए कनिष्क के काल में चौथा बौद्ध संगीति हुआ था। ध्यान रखिएगा, चौथा बौद्ध संगीति किसके काल में हुआ था? कनिष्क के काल में। और ये कहाँ पर हुआ था? तो कश्मीर में हुआ था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे और अश्वघोष इसके उपाध्यक्ष थे, ध्यान रखिएगा। क्लियर है। चौथे बौद्ध संगीति के बाद ही देखिए हीन जो बौद्ध धर्म है ये दो भागों में बढ़ गया था, हीनयान और महायान। क्लियर है। तो कनिष्क जो है ये महायान शाखा से संबंधित था, इसको इसने बढ़ाया। गंधार कला वगैरह इसी शाखा से संबंधित है। बात करेंगे माध्यमिक सूत्र सिद्धांत का सूत्रपात नागार्जुन ने किया था। ध्यान रखिएगा, अभी हम लोगों ने देखा कि नागार्जुन, वसुमित्र, अश्वघोष, चरक ये सभी कनिष्क के दरबार में रहते थे। तो उनमें जो नागार्जुन थे, नागार्जुन ने माध्यमिक सिद्धांत का सूत्रपात किया था और जो नागार्जुन थे ये जो हैं महायान शाखा से संबंधित हैं। ध्यान रखिएगा, किस शाखा से? महायान शाखा से। अगला सवाल कहता है कि किस स्थान पर कनिष्क बिना सर के कनिष्क की प्रतिमा पाई गई थी? हेडलेस स्टैचू जो था ये किस स्थान पर कनिष्क का जो है एक हेडलेस स्टैचू पाया गया है? तो ध्यान रखना है ये हेडलेस है, तो ये मथुरा में हमें मिला है। कहाँ पर मिला है? मथुरा में। क्लियर है। और कहा माना जाता है कि दक्कन के शासक ने मूर्ति का जो सिर, मूर्ति का जो हेड है उसको काट दिया था। अगला सवाल, खारवेल शासक किसके राजवंश का सबसे बड़ा शासक था? तो ध्यान रखिए, खारवेल जो शासक थे इन्होंने उड़ीसा पर शासन किया था, कलिंग पर। ठीक है, खारवेल शासक जैन धर्म को मानने वाला शासक था। और खारवेल शासक की बात करें तो हाथी गुम्फा अभिलेख जो है ये खारवेल शासक से संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। बात करें उदयगिरी, खंडगिरी पहाड़ी, ये सब कहाँ पर है? उड़ीसा में, जो कि जैन धर्मस्थल है। अगला सवाल कहता है कि कौन सा राजवंश गंधार स्कूल ऑफ आर्ट से जुड़ा था? कौन सा राजवंश? तो देखिए ये था कनिष्क, कुषाण। क्लियर है, कुषाण राजवंश जो है ये किससे संबंधित है? तो गंधार कला से और महायान शाखा से। क्लियर है, कनिष्क को द्वितीय अशोक भी कहा जाता है। हमारा अगला सवाल है कनिष्क गद्दी पर कब बैठा? तो ये बैठा था 78 एडी में, ध्यान रखिएगा 78 एडी में। और इसी समय जो है इसने शक संवत शुरू किया था, शक संवत। कनिष्क की बात करें तो इसने सिल्क रूट पर अधिकार कर लिया था। कनिष्क जो है ये महायान शाखा से संबंधित है। इसने बौद्ध धर्म का प्रचार चीन, जापान, कोरिया जैसे देशों में करवाया था। ध्यान रखिएगा, मतलब भारत के उत्तरी क्षेत्रों में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार कनिष्क ने करवाया था। वहीं अगर हमसे पूछे दक्षिणी क्षेत्रों में जैसे श्रीलंका, थाईलैंड, इन सभी क्षेत्रों में बौद्ध धर्म का प्रचार अशोक ने करवाया था। क्लियर है, जो कि हीनयान शाखा से रिलेटेड था। कहता है कि कनिष्क के काल में चौथा बौद्ध संगीति हुआ था, कहाँ पर? तो कश्मीर में, अध्यक्ष वसुमित्र, उपाध्यक्ष अश्वघोष। आगे देखते हैं, हमारा अगला प्रश्न है कि अलेक्जेंडर और पोरस की सेना ने किस नदी के विपरीत किनारों पर डेरा डाला था? ध्यान रखिए, अलेक्जेंडर और पोरस की सेना ने झेलम नदी के विपरीत किनारों पर डेरा, डेरा डाला था। झेलम नदी की बात करें तो उसका ग्रीक नाम हाइडेस्पीज, हाइडेस्पीज, ठीक है, इसलिए इसको हाइडेस्पीज का युद्ध भी कहते हैं। नामों की बात आ रही है तो ध्यान रखिएगा कि चिनाब का पुराना नाम आस्किनी है, रावी परुष्णी, सतलज शतुद्री, झेलम वितिस्ता। अगला सवाल कहता है कि किस शासक को वर्ण व्यवस्था का रक्षक माना जाता है? वर्ण व्यवस्था का रक्षक माना जाता है गौतमीपुत्र शातकर्णी को। ध्यान रखिए, गौतमीपुत्र शातकर्णी को वर्ण व्यवस्था का रक्षक माना जाता है। हमारा अगला सवाल है कि दूसरा, दूसरा अशोक, द्वितीय अशोक किसे कहते हैं? तो ध्यान रखिए, द्वितीय अशोक कनिष्क को कहा जाता है। कनिष्क के काल में चौथा बौद्ध संगीति हुआ, अध्यक्ष वसुमित्र, उपाध्यक्ष अश्वघोष। चौथे बौद्ध संगीति के बाद हीनयान और महायान में दो भागों में जो है बौद्ध धर्म बट गया था। ध्यान रखिए, कनिष्क को दूसरा अशोक कहते हैं।
बात करेंगे अगर समुद्रगुप्त की तो इसे नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा जाता है। किसे कहते हैं नेपोलियन ऑफ इंडिया? समुद्रगुप्त को। और ये कहा था वी ए स्मिथ ने, ध्यान रखिएगा, वी ए स्मिथ ने समुद्रगुप्त को नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा। ह्वेनसांग की बात करें तो देखिए ह से ह्वेनसांग, ह से हर्षवर्धन, ये हर्षवर्धन के काल में भारत आया था। क्लियर है? हर्षवर्धन से आप जरूर ध्यान में रखें कि हर्षवर्धन को पुलकेशन द्वितीय ने युद्ध में हरा दिया था। क्लियर है? और इस युद्ध का वर्णन जो है एहोल अभिलेख में मिलता है हमें। कहाँ पर? एहोल अभिलेख में। क्लियर है? एहोल अभिलेख को रविकीर्ति ने लिखा था, ध्यान रखिएगा। हर्षवर्धन को किसने हराया था? पुलकेशन द्वितीय ने। और ये पुलकेशन द्वितीय किससे हारा था? नरसिंह वर्मन से। ठीक है, और नरसिंह वर्मन ने पुलकेशन द्वितीय को हराने के बाद वातापी कौंड की उपाधि धारण कर ली थी। चलिए अगला सवाल कहता है कि मथुरा कला कब विकसित हुआ? तो ये हुआ था कुषाण के काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिना श्रम का या बिना मजदूरी उपयोग किए गए सुदर्शन झील का नवीनीकरण किसने किया था? तो ये किया था रुद्रदामन ने। रुद्रदामन ने जो है सुदर्शन झील का नवीनीकरण मतलब जीर्णोद्धार, पुनरुद्धार, फिर से इसका रिबिल्ड किया था रुद्रदामन ने। और इसके बारे में जो लिखा हुआ है जूनागढ़ अभिलेख में। क्लियर है? जूनागढ़ अभिलेख। अगला सवाल कि विंध्य आधिपति किसे कहते हैं? विंध्य आधिपति तो ये कहते हैं गौतमी पुत्र सातकर्णी को। गौतमी पुत्र सातकर्णी को ही वर्ण व्यवस्था का रक्षक माना जाता है, ध्यान रखिएगा। हमारा अगला सवाल है यवनिका पर्दा प्रथा को भारतीय रंगमंच में से किसके द्वारा पेश किया गया था? तो पर्दा प्रथा को पेश किया था यूनानियों ने। किसने? यूनानियों ने। नेक्स्ट सवाल, नागार्जुन, अश्वघोष, वसुमित्र किसके समकालीन थे? तो ये सभी जो है चरक बिन में आप ऐड कर लीजिए, ये सभी कनिष्क के दरबारी थे। क्लियर है? बात करेंगे नागार्जुन की तो देखिए इन्होंने माध्यमिक सूत्र का जो है माध्यमिक सिद्धांत का सूत्रपात किया था। अश्वघोष चौथे बौद्ध संगीति में उपाध्यक्ष थे। क्लियर है? और ये जो हमारे हैं वसुमित्र, ये चौथे बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे। चरक जो है इनके दरबारी कवि थे। आयुर्वेद में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान था। हमारा अगला सवाल है कि भारत में सोने के सिक्के जारी करने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? तो देखिए सोने का सुल्तान नहीं, माफ़ करें, भारत में सोने के सिक्के जारी करने वाला प्रथम कौन थे? तो ये जारी किया था इंडो ग्रीक ने। क्लियर है? इंडो ग्रीक ने। अगर सुल्तान ही पूछ ले तो वो है मोहम्मद बिन कासिम, जिसे कि दिनार कहा गया था, इसने जारी किया था मोहम्मद बिन कासिम ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुषाण काल में सर्वाधिक विकास किस क्षेत्र में हुआ? देखिए कुषाण के काल में सबसे ज़्यादा विकास जो हुआ है ये कला के क्षेत्र में हुआ है। और ये कला कौन सा? तो मथुरा कला, गंधार कला। ठीक है, गंधार कला, मथुरा कला। अगला सवाल, हर्षवर्धन ने अपनी धर्मसभा का आयोजन कहाँ किया था? हर्षवर्धन जो है इसने अपनी धर्मसभा का आयोजन प्रयाग में किया था। इसके ध्यान रखिएगा, इसमें इसने कुल छः सभाएं की थी और छः सभाओं में ये खजानों को बांटा करता था। इसी के काल में हुएनसांग आया था, ध्यान रखिएगा, हुएनसांग हर्षवर्धन के काल में आया था। हर्षवर्धन पर एक पुस्तक लिखी है हर्षचरित्र, और ये लिखा किसने है? बाण भट्ट ने, ध्यान रखिएगा। हर्षचरित्र किसने लिखा है? बाण भट्ट ने। कहता है कि हर्षवर्धन जब दक्षिण भारत गया था तो यहाँ चालुक्य वंश के शासक पुलकेशन द्वितीय ने इसको युद्ध में हरा दिया था, और इसकी जानकारी हमें ऐहोल अभिलेख से मिलती है। ऐहोल अभिलेख रविकीर्ति ने लिखा है। अगला सवाल कि सेंट थॉमस भारत किसके शासनकाल के दौरान ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए आए थे? तो ध्यान रखिएगा, सेंट थॉमस जो है ये गोंडफेरेनीज पार्थियन के शासनकाल में ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए भारत आया था, और शक के बाद जो है, शक शासकों के बाद पार्थियन भारत आए थे। सेंट थॉमस ने केरल में सात चर्चों की स्थापना की थी, सात चर्चों की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान रोमांटिक नाटक कादम्बरी का लेखक कौन है? तो देखिए कादम्बरी को लिखा है बाण भट्ट ने, ठीक है, और बाण भट्ट ने जो है हर्षचरित्र भी लिखा है। कादम्बरी की बात करें तो ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है। इसके अलावा ध्यान रखिएगा रत्नावली, प्रियदर्शिका, नागानंदा, ये तीनों बुक हर्षवर्धन ने लिखा है। हमारा अगला सवाल है कि शक युग की शुरुआत किसने और कब की थी? तो शक युग 78 एडी में शुरू हुआ था और ये शुरू किया था कनिष्क ने। कनिष्क को द्वितीय अशोक भी कहा जाता है। उत्तर भारतीय क्षेत्रों में बौद्ध धर्म का इसने प्रचार किया था। महायान शाखा से संबंधित था। चौथा बौद्ध संगीत इसी के काल में हुआ था। हमारा अगला सवाल है कि प्राचीन भारत के सातवाहन साम्राज्य में जिले को क्या कहा जाता था? तो ध्यान रखिए, सातवाहन साम्राज्य में जिले को आरा कहते थे, आरा। बात करेंगे सातवाहन साम्राज्य की तो इसका संस्थापक शिमुक था, शिमुक, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है कि मौर्य साम्राज्य के विनाश के बाद आक्रमण की एक श्रृंखला का निर्माण हुआ। भारत पर आक्रमण करने वाले पहले थे, तो ये थे इंडो बैक्ट्रियन, इंडो बैक्ट्रियन। और इंडो बैक्ट्रियन का जो सबसे प्रमुख शासक था ये मिनांडर था, मिनांडर। मिनांडर पर एक किताब लिखी गई है मिलिंद पन्हो, मिलिंद पन्हो, और ये लिखा है नागसेन ने, ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शुंग के बाद कौन आया था? शुंग के बाद कण्व आए थे, कण्व। अगला सवाल कि किस चीनी जनरल को कनिष्क ने हराया था? तो कनिष्क ने पेन चाओ, पेन चाओ एक चीनी जनरल था जिसको कि पेन चाओ ने कनिष्क को हराया था। ध्यान रखिएगा, पेन चाओ एक चीनी जनरल था जिसने कि कनिष्क को हरा दिया था। अगला सवाल है कि भारत और ग्रीक की संयुक्त कला शैली को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं गंधार कला, ठीक है, और इस कला को कुषाण काल में प्रसिद्धि मिली थी। हमारा अगला सवाल है भारत और ग्रीक की संयुक्त कला शैली को क्या कहते हैं? सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया है, कुषाण काल में प्रसिद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सैन्य प्रशासन की प्रथा भारत में सर्वप्रथम किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो ध्यान रखिए, सैन्य प्रशासन की प्रथा भारत में सबसे पहले यूनानियों ने शुरू किया था। किसने? यूनानियों ने। अगला सवाल है किस वंश के शासकों ने ब्राह्मण और बौद्ध भिक्षुओं को कर मुक्त गांव दान देने की प्रथा शुरू की? तो ये स्टार्ट किया था सातवाहन शासकों ने। किसने? सातवाहन शासकों ने। ध्यान रखना है, सातवाहन शासकों की राजधानी अमरावती थी। इन्होंने शीशे के सिक्के भी चलवाए थे। सातवाहन साम्राज्य में जिले को आरा कहते थे, ध्यान रखना है। हमारा अंतिम सवाल है कि कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? तो देखिए, कनिष्क की जो राजधानी थी ये कहाँ थी? पुरुषपुर या पेशावर। क्लियर है। इसी के काल में चौथा बौद्ध संगीति कश्मीर में आयोजित हुआ। कनिष्क ने उत्तर भारत एवं विदेशों में बौद्ध का प्रचार किया। इसे द्वितीय अशोक भी कहते हैं। इसने अठहत्तर एडी में शक संवत स्टार्ट किया और इसके काल में ही गंधार कला का सर्वाधिक विकास हुआ। ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपका अच्छे से रिवीजन हुआ होगा। वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं जल्दी अगले लेक्चर में। धन्यवाद।